तो हेलो दोस्तों, welcome to my channel. And आज हम यहाँ पे देखेंगे कि यार Stoploss कहाँ पर लगाते हैं, क्योंकि काफी लोगों के कमेंट्स आ रहे थे, काफी लोगों के डाउट्स आ रहे थे, सर Stoploss कहाँ पे लगा है। यहाँ पे ट्रेड सेटअप तो देख लिया, जैसे यहाँ पे आपने शूटिंग स्टार देख लिया, यहाँ पर अब आपने ट्रेड ले लिया, ठीक है। अब Stoploss कहाँ पे लगा है, Stoploss में हमेशा दिक्कत होती है। और यहाँ पे लेट सपोज कि यहाँ पे बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न यहाँ पे आप लोगों ने देख लिया, तो कहाँ पर Stoploss लगाना चाहिए, कितना रिस्क रिवॉर्ड रेशियो होना चाहिए, और जो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो मैं इन दी एंड मैं आप लोगों को यहाँ पे बताऊँगा, राइट। तो Nifty 50 में Stoploss कहाँ पे प्लेस करते हैं विथ एक्यूरेट पॉइंट्स के साथ मैं आज आप लोगों के साथ यहाँ पे शेयर करूँगा, राइट। तो चलिए आ, एक बात बता दूँ, यहाँ पे हमारा जो Trading की जो शुरुआत है उसके साथ के साथ एपिसोड यहाँ पे आउट हो चुके हैं। और एक मैंने स्पेशल वीडियो आप लोगों के लिए निकाला कि यार सपोर्ट कहाँ पे फाइंड करे ऑप्शन चेन में से देख के, तो मेक श्योर कि इसको जरूर देख लेना। और अगर चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो मेक श्योर कि सब्सक्राइब कर देना, ताकि यहाँ पे जल्दी से जल्दी टारगेट है हमारा वन लाख सब्सक्राइबर का, तो वो भी जल्दी से जल्दी अचीव हो जाए, राइट। आप लोग अपना आशीर्वाद बिल्कुल बनाए रखें, मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही यहाँ पे वीडियो लाऊँगा, ठीक है। अब यहाँ पे बात आ जाता है Stoploss की। अब Stoploss यार कहाँ लगाया जाए, फॉर एग्जांपल अब Stoploss लेने से पहले अब आपको समझना पड़ेगा कि आप ट्रेड कहाँ पे ले रहे हो। पहली चीज, अगर आप ट्रेड हवा में लेते हो, मतलब एयर ट्रेड बोलते हैं ना यार, एयर ट्रेड की यार ये ग्रीन कैंडल दिखी तो यार bull साइड समझ लिया या कॉल ले लिया, ठीक है। तो ये जो चीजें हैं यहाँ पे stockmarket में काम नहीं करती। उसके लिए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, जो सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है वो सेटअप है, ठीक है। सेटअप पे आपको ट्रेड लेना पड़ेगा। वो सेटअप आपका कुछ भी हो सकता है, आप किसी का भी फॉलो करो, जरूरी नहीं है कि यार कोई भी सेटअप अच्छा नहीं, आपको जो सेटअप समझ में आ रहा है वही सबसे बेस्ट सेटअप है इतना। और तीसरा रूल आपको जो हमेशा अपने दिमाग में रखना है कि कभी भी आपको अपना दूसरा स्टेप नहीं भूलना है, मतलब आपको हमेशा अपने सेटअप पे यहाँ पे भरोसा रखना है। तो Stoploss यहाँ पे कहाँ लगाएँगे, पॉइंट टू पॉइंट कहाँ पे लगाएँगे, ये जो सारी चीजें अब यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि यहाँ पर अब ये वाला पैटर्न देख लो, यहाँ से market फॉल हो रहा था, यहाँ से market ऊपर गया, यहाँ पर ये जो पैटर्न बनाया है ये इसने बियरिश हरामी पैटर्न बनाया, ठीक है। बियरिश हरामी पैटर्न आप लोगों को पता है, हाँ या ना, मुझे नीचे कमेंट में बता। बियरिश हरामी पैटर्न पे मैंने यहाँ पे ट्रेड लिया, ठीक है, मैंने यहाँ पर मैंने एंट्री ले ली। अब मेरा Stoploss क्या होगा, यहाँ पर होगा, ठीक है। अब मुझे समझ में आ गया Nifty 50 पे यहाँ पर है, लेकिन ऑप्शन चार्ट में कैसे, तो उसका सॉल्यूशन पता है कहाँ पर है। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे कन्वर्ट करना पड़ेगा ऐसे, यहाँ पे आपको मल्टीपल यहाँ पे चार्ट लगाने पड़ेंगे। इसका मतलब क्या है कि फॉर एन एग्जांपल आपने यहाँ पे बियरिश हरामी पैटर्न देखा और यहाँ पे भी एक यहाँ पे शूटिंग स्टार भी फॉर्म हो रहा है, मतलब दो यहाँ पे हमें एक पैटर्न है। तो Stoploss कैसे लगाएँगे, तो आप कौन सा स्ट्राइक प्राइस सिलेक्ट करते हैं वो आपके ऊपर है। मैं यूजुअली इन द money या एट द money सिलेक्ट करता हूं, आप कौन सा सिलेक्ट करते हैं मुझे एक बार नीचे कमेंट पे बिल्कुल बता देना, ठीक है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आके आपको क्या है मल्टीपल, आपको चार पाँच स्क्रीन नहीं चाहिए, आपको सिर्फ एक ही स्क्रीन चाहिए जो आपके लिए परफेक्ट वर्क करे। क्योंकि जब मैंने मेरी जर्नी की शुरुआत की थी मैं एक ही स्क्रीन से काम करता था। मेरा जो Trading सेटअप का वीडियो वो जाके चेक कर लेना, मैंने वहाँ पे अपना पूरा सेटअप यहाँ पे बनाया। तो अब यहाँ पे देख लेते हैं, ठीक है। जैसे मेरा व्यू है यहाँ पर बियरिश का। तो लेट सपोज़ मैं 17,500 का यहाँ पे Nifty 50 का मैं यहाँ पे पुट टाइप कर देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है। तो अब यहाँ पर ऐसा ये सिनेरियो लग गया, ठीक है। अब ये चीज क्या है, अब पहले समझना आप लोग यहाँ पे, क्योंकि काफी लोग कंफ्यूज हो जाएँगे। अगर market यहाँ से नीचे आएगा तो ये जो पुट का प्राइस है ये ऐसे ऊपर आएगा। एक सीक्रेट ट्रिक है, मैंने जो स्टार्टिंग में कहा था ना, वो अभी भी बाकी है, क्योंकि Nifty 50 में Stoploss लगाने का तरीका अलग होता है, निफ्टी बैंक में Stoploss लगाने का तरीका अलग होता है, और एक स्पेशल जो हिंट है वो मैं आपको यहाँ पे देके ही जाऊँगा, ठीक है। तो यहाँ पे समझ लेना कि अगर market यहाँ से नीचे आ रहा है तो यहाँ पे इस, इसका जो चार्ट है, क्योंकि ये पुट का चार्ट है तो ये यहाँ पे ऊपर की तरफ ग्राफ दिखाएगा। अब यहाँ पे एक और चीज नोटिस करना कि जैसे ही अगर मान लो ये मैं कर्सर दिखा रहा हूं, तो आप अगर देखोगे दोनों ही स्क्रीन पे कर्सर सेम जगह पे, ये जो आप ऐसे हॉरिजॉन्टल लाइन देख रहे होगे वो आपको यहाँ पे दिख रही होगी, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने पुट का प्लान किया, मैंने यहाँ पे सबसे पहले बियरिश हरामी देखा क्योंकि market ट्रेंड ऊपर था, तो मैंने बियरिश हरामी यहाँ पे पैटर्न दिया। ये एक एग्जांपल मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। आपने क्या देखा, यहाँ पर है, ठीक है, आपकी एंट्री कहाँ पर हुई, यहाँ पर आपकी एंट्री हो गई, चलो वेल एंड गुड है, हर चीज समझ में आ रहा है अच्छे से। एंट्री हो गई यहाँ पे, तो मतलब ये वाली जो कैंडल है, अब यहाँ पे अगर आप अपोजिट चार्ट में देखोगे तो रेड के बाद ग्रीन है क्योंकि ये पुट साइड है, तो हमारी जो एंट्री है वो दिखा रहा है कि ये जो दो कैंडल है ये यहाँ पर है। फॉर एन एग्जाम्पल यहाँ पर मैं, यहाँ पे कितना प्राइस चल रहा है, 140 चल रहा है, एकदम 140 किसका, उसका टॉप प्राइस। तो मैं समझ रहा हूं कि मैंने क्या एंट्री कर दिया, मैंने ये 140 पे ही मैंने एंट्री ले ली, 140 पे एंट्री ले ली। अब मेरे को यहाँ पे डर है कि यार ये ट्रेड रिवर्स हो जाएगा, हो जाएगा, Stoploss हो जाएगा, Stoploss हंट हो जाएगा। Stoploss हंटिंग होती है, लेकिन आपको जो रिस्क मैनेजमेंट है वो कैसे मैनेज करना ये भी सिखाऊँगा। Stoploss हंटिंग हर बात बात पे नहीं होती, ये साइकोलॉजिकल पॉइंट है जो आपको हेल्प करेगा। तो उसके लिए जो हेल्प करेगा तो मेक श्योर ये वीडियो का टारगेट ले लेते हैं 500 प्लस लाइक्स, 500 प्लस लाइक्स आ जाते हैं तो मैं आप लोगों के लिए ऐसे और भी बहुत सारे वीडियोस यहाँ पे निकालूँगा, ठीक है। तो लाइक करना मत भूलना। अब यहाँ पे मेरी 140 पे यहाँ पर एंट्री हो चुकी है, ठीक है, 140 पे मेरी एंट्री हो चुकी है। अब ये जो ग्रीन कैंडल था इसका जो हाई था, मतलब यहाँ पर पुट में जो इसका ये जो लो था वो कहाँ पर आ रहा है, यहाँ पे हम मेजर कर लेंगे, यहाँ पर आ रहा है 130 के आसपास आ रहा है, 130 के आसपास आ रहा है। तो आपको क्या करना है, एक ट्रिक यहाँ पे समझना, आपको जो Stoploss जो लेना है वो जितना यहाँ पर चार्ट पे दिख रहा है उससे प्लस थ्री पॉइंट्स ज्यादा लेना है। प्लस थ्री पॉइंट्स अगर ज्यादा लोगे तो इसका मतलब क्या है, अगर आपने यहाँ पर भी एंट्री कर ली सबसे हाईएस्ट पे, और अगर ये ट्रेड यहाँ से लेके यहाँ पर जब तक ये कैंडल यहाँ पर क्लोज करेगी तो वो जाके आपका यहाँ पे 140 पे एंट्री है, Stoploss आपका 130 दिखा रहा है, आपने तीन ऐड किया तो 130 और यहाँ पे माइनस करोगे तो 10 प्लस तीन, मतलब आपको जो Stoploss है वो 13 पॉइंट्स का ही Stoploss आएगा। अब अपने दिल पे हाथ रख के पूछना, क्या Stoploss 13 पॉइंट का बहुत ज्यादा होता है कि कम होता है, मुझे ये भी कमेंट पे बता देना, क्योंकि मेरे साथ अगर आप प्ले करते हो तो आपने देखा होगा मैं भी Stoploss बहुत कम लेता हूं, तो यही एक रीजन है Stoploss. अब यहाँ पे इसको दूसरे सिनेरियो और टारगेट कहाँ तक आएगा वो हम ये 500 लाइक्स का टारगेट पूरा हो जाएगा ना तो यहाँ पे बिल्कुल डिस्कस करेंगे। तो आपको Stoploss, अब यहाँ पे देखते हैं शूटिंग स्टार, जो लोग बेसिक कैंडल स्टिक्स पे खेलते हैं तो यहाँ पर देखना, ठीक है, पुट साइड में कॉल साइड भी बताऊंगा। यहाँ पे पुट साइड में देख रहे हो, यहाँ पे क्या है, market ऊपर गया, यहाँ से एक रिजेक्शन आया, तो यहाँ पर सेम है, तो यही सेम चीज मुझे यहाँ पे क्या दिख रहा है, ये 130 के आसपास का है, 130 का इसका लो है। फॉर एन एग्जाम्पल मैंने यहीं पे ही एंट्री की, यहाँ पर एंट्री की तो मतलब ये मेरी एंट्री कहाँ पे हो गई, 140 की हो गई। तो मेरे को क्या है, वापस से प्लस थ्री पॉइंट्स एडिशनल मुझे देने हैं। मतलब market को अगर ज्यादा रिस्क दोगे, क्योंकि सब लोगों को पता है, जो बड़ा प्लेयर है उसको भी पता है कि यार जो लोग टेक्निकल पढ़ के आए हैं वो यहाँ पे है, तो सबके मोस्टली Stoploss है। आपने क्या किया, Stoploss उठाकर यहाँ रख दिया। अगर इतना Stoploss लेके जाता है ना तो दे देने का, बोला कोई बात नहीं, लेकिन मैक्सिमम टाइम आपका Stoploss जाएगा ही नहीं। ये मैं 98% एक्यूरेसी के साथ कह रहा हूं, क्योंकि ये चीज मैं खुद करता हूं, ठीक है। तो यहाँ पे प्लस थ्री पॉइंट्स आपको यहाँ पे क्या है एडिशनल देना, फिर से थर्टीन पॉइंट्स है, और वहां से अगर ट्रेड आपके फेवर में चला गया तो यहाँ पे थर्टीन पॉइंट का रिस्क है, और यहाँ से 140 से देखोगे 170, मतलब थर्टीन पॉइंट्स के रिस्क के बदले में आपको कितना थर्टी पॉइंट्स का यहाँ पे टारगेट है। मतलब आपका जो रिस्क रिवॉर्ड इश्यू है वो ऑलरेडी फेवरेबल में चला जाता है। अब इसी को हम कॉल साइड में समझेंगे, ठीक है। तो फॉर एग्जाम्पल अब मैं कॉल साइड पे आ रहा हूं, तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा, चार्ट आपको दोनों देखना है क्योंकि आपको Stoploss लगाना है ना, तो 17300 निफ्टी का मैं यहाँ पे कॉल लगा देता हूं, ठीक है। मैंने यहाँ पे कॉल लगा दिया। अब यहाँ पे सेम चार्ट है, मतलब क्योंकि कॉल का चार्ट है, मतलब market ऊपर जाएगा तो ये वाला चार्ट भी ऊपर आएगा, क्योंकि यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो सेम सेम सारे सिनेरियो यहाँ पे बन रहे हैं, ठीक है। अब इसको अच्छे से एनालाइज करेंगे और हम यहाँ पे इसको पोजीशन समझेंगे कि कैसे लेना है, ठीक है। यहाँ पे अगर आपने यहाँ पे देखा कि यहाँ पे क्या बन रहा है, बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न बन रहा है। आपने टेक्निकल एनालिसिस पढ़ा है, कोई बात नहीं, नहीं पढ़ा है, अगर पूरा कोर्स सीखना चाहते हो तो वो मुझे Telegram पे कमेंट कर देना। और option trading की जो क्लासेस है वो मार्च वाली जो workshop है वो खुल चुकी है। ये जो है ये सिर्फ एक डेमो है, इससे ज्यादा मैं आप लोगों को वहां पे सिखाऊंगा। लाइव वन ऑन वन मेरे साथ गूगल मीट पे वो होगी, जिसका प्राइसिंग बहुत कम रखा गया है, 2800 ही रखा गया है। तो मेक श्योर कि जो लोग रजिस्टर करना चाहते हैं वो लोग यहाँ पे रजिस्टर जरूर कर लें। अब जब हम कॉल साइड में आ गए हैं, यहाँ पे मैंने बुलिश एनगल्फिंग, तो मतलब मेरा यहाँ पर सबसे ऊपर मैंने एंट्री कर ली 17,380। तो यहां पर अगर आप ध्यान से देखोगे, आपको क्या कंपैरिजन करना है ना, यहाँ पे देखो तो मतलब आपकी जो एंट्री है वो यहाँ कहीं पे होगी, तो मतलब आपकी एंट्री होगी 156 में सबसे ज्यादा ऊपर पॉइंट पकड़ रहा हूं 156 है। आपको टेक्निकल आता है तो आपको तुरंत एंट्री लेना पड़ता है कैंडल के क्लोज होने के बाद ही। तो जैसे ही आपने सबसे ऊपर भी एंट्री ले लिया 156, इसका जो लो था वो कितना था यहाँ पे 144, मतलब कितना 144 मतलब 12, आपको प्लस तीन दे देना है, प्लस तीन मतलब 12 प्लस आपको 15 पॉइंट का यहाँ पे Stoploss यहाँ पे लगा देना है। और वहां से अगर आप ऊपर प्रीवियस वाले रेजिस्टेंस तक का टारगेट लोगे तो यहाँ से अगर यहाँ तक देखोगे तो 156 से 180, इधर भी आपका जो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है वो वन रेस टू टू ही आता है। तो Nifty 50 में एक याद रखना कि Stoploss प्लस थ्री से ज्यादा लो, टारगेट प्लस टू से कम लेते हैं, एक हिंट दे रहा हूं, टारगेट प्लस टू से कम लेते हैं और Stoploss प्लस थ्री मतलब तीन पॉइंट ज्यादा देते हैं और टारगेट दो पॉइंट कम लेते हैं। ये जो सारी चीजें हैं Stoploss ऐसे लगाते हैं Nifty 50 में। चार्ट का कंपैरिजन में उसको कंपेयर करिए, वहां पे आपको Stoploss लगाना है। अब जो बोनस है मैं आपको यहाँ पे दे दूं, अगर आप लोगों को ये जो चीज है ये चीज पसंद आ रही है और आप लोगों को रोज यहाँ पे ये, क्योंकि एक पर्टिकुलर वीडियो है, मैं एक्चुअल में कैसे ट्रेड करता हूं, मैं कहां पे Stoploss लगाता हूं, मैं कैसे प्लान करता हूं, तो लाइव trading अगर करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में भी मैंने डायरेक्ट लिंक दे दिया, नहीं तो आप Telegram पे मुझे कांटेक्ट कर लो, मेक श्योर ओरिजिनल Telegram पे चैनल पे आना, लिंक के थ्रू आना, कमेंट के थ्रू भी आ सकते हो। वहां पर रोज लाइव trading मेरे साथ होती है, काफी ज्यादा लोग, मोर देन 150 प्लस लोग वहां पे रहते हैं मेरे साथ, ठीक है। तो वहां पे आपको एग्जैक्टली दिखेगा कि यार यहाँ पे पोजीशन क्यों बन रही है, क्या साइकोलॉजी है, क्या थॉट प्रोसेस है हर ट्रेड के पीछे का, वो वहां पे मैं इलेबरेट करता हूं और हर ट्रेड की साइकोलॉजी के साथ कुछ ना कुछ एक रोज आपको यहाँ पे सीखने मिलेगा, क्योंकि अगर आप रोज सीखोगे तो जाके आप परफेक्ट बनोगे, क्योंकि trading ना एक दिन का खेल है, ना एक महीने का, ना दो महीने का, वो कंटिन्यूअस प्रैक्टिस का खेल है। अगर ये चीज आपको पसंद आ रही होगी तो मेक श्योर ये वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइबर बढ़ा दीजिए ताकि हम लोग भी हमारा जो टारगेट है वो यहाँ पे अचीव हो जाए। देखो हमें एक ने यहाँ पे सब्सक्राइब कर दिया, राइट। तो इसी के साथ अपना जो आशीर्वाद है वो हम पे बनाए रखें। तो ये वीडियो कैसा लगा मुझे बता देना। निफ्टी बैंक का वीडियो कल आउट होगा, उसके बारे में ये तब तक ये वाले का टारगेट पूरा कर देना। Thank you.